तो फ्रेंड, आज की इस न्यू वीडियो में हम बात करने वाले हैं निफ्टी banknifty एनालिसिस और इंटरडे में कैसा प्लान कर सकते हैं, पोजिशनल में कैसा प्लान कर सकते हैं, सबके ऊपर हम बात करने वाले हैं। तो video only for education purpose के लिए बना रहा हूँ, कोई भी बाय और सेल रिकमेंडेशन नहीं है। तो चलो तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आते हैं निफ्टी के ऊपर। अगर हमने निफ्टी का चार्ट का थोड़ा सा वीकली एनालिसिस करने की कोशिश की तो यहाँ पर मैंने आर एस आई लगा चुका हूँ और यहाँ पर एक आर एस आई जो अभी तो चल रहा है वो काफ़ी ओवर बॉट लग रहा है मार्केट। और यहाँ से जो मार्केट में जो रैली आई है ये कंटिन्यूसली थ्री वीक क्या किया है उन्होंने, थ्री वीक कंटिन्यूसली एक ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग दी चुकी है। ओके, तो यहाँ पर तो आर एस आई की तरफ से तो लग रहा है कि मार्केट बहुत ही ज़्यादा ओवरबॉट हो चुका है। मार्केट को कूल होने के लिए दो चीज़ ज़रूरत है, या तो मार्केट साइडवेज जा सकता है, उसके साथ ये मार्केट आर एस आई कूल हो सकता है, या फिर यहाँ पर हमें एक पुल बैक देखने को मिलेगा, उसके साथ ही मार्केट का आर एस आई जो है वो कूल हो सकता है। ओके, तो आर एस आई की और से अगर हमने देखने की कोशिश की तो मार्केट बहुत ही ज़्यादा क्या हो चुका है, रेंज ओवरबॉट हो चुका है। ओके, तो अभी तो फ़िलहाल के लिए तो market daily almost new high बनाने की कोशिश करता है, मार्केट ऑल टाइम हाई की ओर जा रहा है। और यहाँ पर 26,000 ये जो है अपने आप में एक साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस है और यहाँ पर मार्केट ने एक रेजिस्टेंस को ब्रेक भी कर चुका है। ओके, लेकिन ये देखने की कोशिश ज़रूर होगी कि यहाँ पर मार्केट सस्टेन होता है या फिर रिवर्सल की प्लान होती है। आने वाले डेज में हम देखने की कोशिश करेंगे, अगर रिवर्सल आएगा तो इस कैंडल के लो के नीचे कौन सा भी रेड कलर का कैंडल बनाता है मार्केट, ऐसी ऐसा अगर मार्केट ने रेड कैंडल बना, बनाया तो चांसेस वेरी हाई कि यहाँ पर मार्केट थोड़ी देर जहाँ पर ऐसा जो यहाँ पर सिनेरियो रहा था, मतलब कि थोड़ा देर साइडवे जा सकता है, यहाँ पर भी मार्केट थोड़े दिन के लिए साइडवे जा सकता है और उसके बाद रेंज ब्रेकआउट या फिर रेंज ब्रेकडाउन हम प्लान कर सकते हैं। ओके, तो ये तो है वीकली टाइम फ्रेम के लिए। वीकली टाइम फ्रेम में हमारा जो मार्केट है वो काफ़ी ज़्यादा ओवरबॉट हो चुका है। वन थिंग मार्केट के लिए पॉसिबल है कि थोड़े दिन मार्केट हॉट हो सकता है या फिर एक पुल बैक आने की कोशिश मार्केट आने वाले समय में कर सकता है। तो ये तो हमारा था वीकली एनालिसिस, लेकिन डेली टाइम फ्रेम पे हम देखेंगे कि डेली टाइम फ्रेम पे मार्केट कैसा मूवमेंट कर रहा है। यहाँ पर तो मार्केट ने एक flag and pole type of price action किया था, उसके साथ ही मार्केट ने ये यहाँ पर जैसे मार्केट ने हॉल्ट किया दिन उसके साथ ब्रेकआउट दिया है और यहाँ पर मार्केट पॉज होने की कोशिश कर रहा है। अतः सभी जन ये प्लान करेंगे कि मार्केट तो ऑल टाइम हाई तो जा चुका है और कितना ऊपर जाएगा, सेल करता हूँ और आर एस आई भी ओवरबॉट हो चुका है, तो ऐसा सेल नहीं कर सकते बिकॉज हमें कौन सा भी नेगेटिव प्राइस एक्शन अभी भी वीकली टाइम फ्रेम में या फिर डेली टाइम फ्रेम में दिखाई नहीं दे रहा। जब भी मार्केट में हमें हमें top पर वीकली टाइम फ्रेम पे या फिर डेली टाइम फ्रेम में जब भी नेगेटिव प्राइस एक्शन दिखाई देगा तभी हम उसी साथ हम एक नेगेटिव साइड का ट्रेड प्लान करने की कोशिश कर सकते हैं। अभी तो के लिए तो नेगेटिव प्राइस एक्शन दिखाई नहीं दे रहा है, मार्केट बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। ओके, तो एक डिप आ सकता है, डेफिनेटली आ सकता है, लेकिन हम इंट्राडे में प्लान करेंगे जो कि पोजीशन में प्लान नहीं कर सकते। ओके, तो जब भी मार्केट कभी भी एक एक चीज़ का ध्यान दो, जब भी मार्केट ऑल टाइम हाई की ओर जाता है और ये नीचे आता है, तो जब भी मार्केट नीचे आता है ना, तो वहाँ पर मार्केट क्या करता है, एक डिप लेता है और उसके साथ मार्केट एक रिवर्सल जाने की कोशिश करता है। देन उसके बाद उसको ट्रेंड डिसाइड करना होता है कि क्या ये मार्केट ऑल टाइम हाई जो है, ओके, ये ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है या फिर ये जो हायर लो है ये इसको ब्रेक करेगा। इसके साथ मार्केट का ट्रेंड डिसाइड होता है। ओके, तो ये जनरली होता है। अभी के लिए अगर आप डायरेक्टली आग बंद करके यहाँ पर पुट बाय किए या फिर कॉल शॉर्ट किए, लेकिन मार्केट एक ही दिन गैप अप हो गया और यहाँ से नीचे आगे चल गया तो बहुत ही ज़्यादा लॉस होता है। ओके, तो ऑपरेटर बहुत ही ज़्यादा स्मार्ट है। ओके, तो हमें तो उसके फुटप्रिंट के साथ ही ट्रेड करना चाहिए। वो कैसे प्लान करते हैं, क्या चीज़ मार्केट में चार्ट में दिखाई दे रही है, वहाँ से हम प्लान करने की कोशिश करेंगे। ओके, तो अभी आते हैं हम 15 मिनट टाइम फ्रेम के लिए। तो 15 मिनट टाइम फ्रेम में अगर हमने देखा तो फ्राइडे के दिन तो मार्केट बहुत ही ज़्यादा रेंज बाउंड था और ज़्यादा भी ज़्यादा भी मोमेंटम यहाँ पर नहीं हो चुकी है। ओके, एक ट्रेंड के साथ मार्केट नीचे आ रहा है, बिकॉज यहाँ पर तो मार्केट सीधा अप चला गया था, उसके बाद मार्केट ने ये ऑल टाइम हाई क्रिएट किया और जब भी मार्केट साइकोलॉजिकल नंबर के पास आता है तो वहाँ पर अलर्ट रहने की कोशिश हम करेंगे। यहाँ पर मार्केट ऑल टाइम हाई के आसपास आया था, साइकोलॉजिकल नंबर भी आया था, उसके बाद मार्केट एक साइडवे टू नेगेटिव मार्केट आने की कोशिश किया और मार्केट एक रेंज बाउंड रहा था। अगर मार्केट नीचे की ओर देखेंगे तो नीचे की ओर मार्केट के लिए ये स्ट्रॉन्गेस्ट सपोर्ट है, जो कि नंबर आ रहा है ऑलमोस्ट 26,117 से लेके 26,280। ये जो नंबर है आप मान लो 26,000, ये साइकोलॉजिकल नंबर इधर से लेके 26,117। ओके, तो इस बीच में मार्केट कभी भी आएगा। अगर पॉजिटिव प्राइस एक्शन मिलती है, अच्छी खासी पॉजिटिव कैंडल मिलेगी तो हम यहाँ पर डीप के लिए बाय की ओर देखेंगे। ओके, स्मॉल स्टॉप लॉस रहेगा, लेकिन अगर पॉजिटिव प्राइस एक्शन मिला तो, अगर पॉजिटिव प्राइस एक्शन नहीं मिला तो हम ट्रेड वो नहीं कर सकते। ओके, तो उसके साथ उसके बाद जो आ रहा है नंबर वो आ रहा है ऑलमोस्ट ये, ये लेवल आ रहा है। यहाँ पर अगर हमने देखा तो प्रीवियस टाइम डिमांड जोन वहाँ पर है। ओके, तो किधर है almost two five nine nine five, two five nine five five sorry से लेके two five eight seventy five, two five nine five five. Okay, ये जो नंबर आ रहा है पच्चीस हज़ार नौ सौ पचपन और से लेके पच्चीस हज़ार आठ सौ पचहत्तर, ये लेवल पर अगर मार्केट आया, मान लो यहाँ पर पॉजिटिव प्राइस एक्शन मार्केट ने नहीं किए, मार्केट डायरेक्टली नीचे आया या फिर मार्केट सडनली फॉल हुआ, कोई दिक्कत की ज़रूरत नहीं है। अगर मार्केट नीचे आया तो आने दो। उसके बाद अगर मार्केट यहाँ पर आ गया 26,000 साइकोलॉजिकल नंबर के बाद अगर market two nine five nine five five से लेके two five eight seventy five, ये नंबर ध्यान में दो, ये नंबर पर मार्केट आता है यहाँ पर अगर पॉजिटिव प्राइस एक्शन देखने को मिलेगा तो हम वहाँ से एक रिवर्सल ट्रेड प्लान कर सकते हैं। ओके, तो ये दोनों दोनों लेवल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मार्केट के लिए। और यहाँ पर मार्केट का जो ऑल टाइम हाई है ये भी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है, ऊपर जाने की कोशिश करता है, यहाँ पर टाइम पास करता है, अगर अपने अपसाइड मार्केट ब्रेक किया, सस्टेन रहा, तो हम उसी डायरेक्शन में उसी फ्लेवर में ट्रेड करने की कोशिश कर सकते हैं। ओके, तो ये दोनों चीज़ थी। यहाँ पर पुट साइड, यहाँ पर यहाँ पर आप, आप मान लो कि नीचे की तरफ कब ट्रेड करेंगे, अगर मार्केट ऊपर जाएगा फिर से दोबारा नीचे आने की कोशिश किया और यहाँ पर एक रेंज टाइम पास किया और ये नीचे का लेवल मार्केट ने ब्रेक किया, तो स्कैल्पिंग के लिए यहाँ पर एक फिफ्टी पॉइंट बचते हैं। ओके, तो ये पॉइंट या फिर मान लो ये पॉइंट यहाँ पर हम एक ट्रेड कर सकते हैं, ट्रेड प्लान कर सकते हैं। अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है या फिर मार्केट नीचे फ्लैट ओपन होने के बाद ऊपर जाता है और उधर से नीचे आता है, तभी हम प्लान करेंगे। अदरवाइज डाउन साइड का ट्रेंड लेने में कोई भी जल्दबाजी अभी तो नहीं कर सकते। लेकिन अगर डाटा चेंज हुआ, डाटा के में डाटा में कौन से भी नेगेटिव प्राइस एक्शन दिखाई दिया या फिर डाटा में कौन से भी नेगेटिव प्लान हुआ, तो मैं हमारे जो TELIGRAM है वहाँ पर मैं अपडेट करूँगा कि अब ये आज का जो मार्केट है वो ज़्यादा नेगेटिव है, तो हम नेगेटिव साइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं। किधर कर सकते हैं, ये नीचे, ये इस लेवल के नीचे हम प्लान कर सकते हैं। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है, ऊपर जाके नीचे आता है, कंसोलिडेट करता है और रेंज ब्रेकआउट ब्रेकडाउन होता है, तो वहाँ पर हम प्लान कर सकते हैं। अगर मान लो यहाँ पर से नीचे आ रहा है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, ये एक लेवल है। ओके, यहाँ पर भी टाइम पास नहीं किया मार्केट, ये, ये लेवल भी ब्रेक किया, तो हम यहाँ पर भी डाउन साइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं। ओके, तो उसके बाद ये लेवल में अगर पॉजिटिव प्राइस एक्शन दिखाई दी तो हम अप साइड के लिए प्लान करेंगे। ये लेवल बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, ये लेवल ब्रेक होना नहीं चाहिए। अगर ये लेवल ब्रेक हुआ तो नीचे की ओर धबधबा स्टार्ट हो सकता है। ओके, तो ये हुआ था हमारा निफ्टी का प्लान। अब आते हैं हम BankNifty के, और BankNifty से पहले हम आते हैं mid cap Nifty. Mid cap Nifty एक रेंज बाउंड चल रहा है मार्केट। ओके, तो यहाँ पर तो कोई भी इंट्राडे में कैसे प्लान कर सकते हैं, इंट्राडे में प्लान करने से पहले हमें देखना पड़ेगा पोजीशन क्या चल रहा है। तो यहाँ पर एक कंसोलिडेशन चल रहा है। जब भी, भी मार्केट ये जो ऑल टाइम हाई है, अगर ये मार्केट ने ब्रेक किया तो एक हमारे हमारे लिए एक अच्छी चीज़ होगी कि ऐसे एक मार्केट देखने को मिल सकता है। या फिर मार्केट ने ये जो कल का फ्राइडे का जो लो है इसको तोड़ा तो एक नीचे की तरफ से एक शानदार अपॉर्चुनिटी यहाँ पर मिल सकती है। ओके, तो उसके लिए हमें आना पड़ेगा फिफ्टी मिनट टाइम फ्रेम के की ओर। अगर हमने देखा तो यहाँ पर मार्केट का एक स्ट्रॉन्गेस्ट लेवल है, स्ट्रॉन्गेस्ट रेजिस्टेंस लेवल है यहाँ पर। ओके, थर्टीन थाउजेंड फोर हंड्रेड एक स्ट्रॉन्गेस्ट अपने आप के लिए स्ट्रॉन्गेस्ट लेवल कर रहा है। अगर मान लो मार्केट गैप अप ओपन होता है और यहाँ पर कोई भी निगेटिव प्राइस एक्शन दिखाई देती है, हम नीचे की तरफ का ट्रेड प्लान कर सकते हैं। अगर मार्केट गैप अप भी ओपन नहीं होता, फ्लैट ओपन होता है, इस बीच में कभी भी किधर भी ओपन होता है, अगर डाउन साइड के लिए ब्रेक किया तो स्कैल्पिंग के लिए डाउन साइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं। अप साइड ब्रेक किया तो वेट करेंगे, ऊपर ही जा सकता है, लेकिन ये लेवल का वेट करना पड़ेगा। इस लेवल पर कैसे प्राइस एक्शन दिखाई देता है। अगर मार्केट मान लो यहाँ पर कंसोलिडेट होता है, ऐसे कि ऐसा कंसोलिडेट होता है और ट्रेंड को ब्रेक करता है तो ये ऑल टाइम हाई ब्रेक किया, उसके साथ हम अपसाइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं। ओके, तो मंडे को मिड कैप निफ्टी की एक्सपायरी है और शायद ट्यूसडे को बैंक निफ्टी और फिन निफ्टी दोनों की एक्सपायरी हो सकती है। ओके, तो प्लान सिंपल है, ये जो लेवल है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, थर्टीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड ये वाला लेवल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके नीचे हम डाउन साइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं, लेकिन इसके ऊपर मान लो फ्लैट ओपन होता है या फिर नीचे के यहाँ पर ओपन होता है तो कुछ भी नहीं करेंगे। यहाँ पर कंसोलिडेशन करने के साथ अगर नीचे ब्रेक हुआ तो हम डाउन साइड का ट्रेड प्लान करेंगे। कंसोलिडेशन हो के ऊपर की तरफ ब्रेक किया तो स्कैल्पिंग कर सकते हैं, ये लेवल थोड़ा सा डेंजर होता है। इधर अगर कंसोलिडेशन हॉल्ट किया और इसके साथ ऊपर की तरफ जाने की कोशिश की, ब्रेक किया तो हम अपसाइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं। ओके, तो एक फ्लैग एंड पोल का टाइप ऑफ प्राइस एक्शन यहाँ पर दिखाई दे रहा है, लेकिन ध्यान में दे कि ये वाला जो लेवल है 13,409 ये अपने आप के लिए स्ट्रॉन्गेस्ट रेजिस्टेंस है। इसको अगर ब्रेक करना है तो हॉल्ट होके ऐसा होके अगर ब्रेक किया आफ्टरनून सेशन के लिए तो अच्छा खासा मूवमेंट हमें देखने को मिल सकता है। ओके, तो नीचे की ओर अगर मार्केट आया, ये लेवल तोड़ के नीचे मार्केट आया तो हमने, हमें तो ये लेवल जो है ओके, तो यहाँ पर पॉजिटिव प्राइस एक्शन दिखाई दी तो हम अपसाइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं। ओके, तो हम आते हैं अभी बैंक निफ्टी की ओर। बैंक निफ्टी में अच्छा खासा ओके वीकली टाइम फ्रेम के लिए तो शूटिंग स्टार देखने को मिल रहा है यहाँ पर। ओके, तो ज़्यादातर क्या होता है कि जब भी मार्केट अपसाइड जाता है, अपसाइड जाने के बाद वहाँ पर अगर नेगेटिव प्राइस एक्शन दिखाई दिया तो रिटेलर क्या करते हैं, रिटेलर उसके फेवर में ट्रेड करना पसंद करते हैं। लेकिन हमें क्या करना है, जब भी मार्केट ऊपर जाता है उस उसके बाद अगर नीचे आया, दिन उसके बाद अपसाइड गया और यहाँ से मार्केट नीचे आता है, वो स्ट्रांग होता है। ये ज़्यादा स्ट्रांग नहीं हो सकता, लेकिन ये वाला चीज़ ज़्यादा स्ट्रांग होती है। डेफिनेटली ये नीचे भी आ सकता है, ऊपर भी जा सकता है, लेकिन इसको देखकर अगर हमने शॉर्ट करने की कोशिश की तो आपका SL hunting, stop loss hunting होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा होती है। ओके, तो हम कब डाउन साइड प्लान करेंगे, अगर मान लो यहाँ पर मार्केट थोड़ी देर होल्ड करता है, उसके साथ मार्केट ये रेंज ब्रेक कर, करता है अपसाइड या फिर डाउन साइड, उसके साथ हम फेवर में प्लान करेंगे। जैसे कि मार्केट यहाँ से ऊपर गया था, ओके, मान लो यहाँ से ऊपर गया था, इसके साथ मार्केट यहाँ पर डोजी बनाया, ओके, दिन यहाँ पर एक हॉल्ट किया और ये जब ब्रेक होता है तो इसके साथ हमें प्लान करते हैं। तो ऐसा चीज़ ज़्यादातर फेवर में जाती है। ओके, तो डायरेक्टली अगर मार्केट ऊपर गया होगा और उसके साथ मार्केट में कौन सा भी नेगेटिव प्राइस एक्शन हमें दिखाई दिया तो वहाँ पर ज़्यादातर ऑपरेटर ट्रैप करते हैं। ओके, तो इसको देख के हमें नेगेटिव प्राइस एक्शन किंवा और निगेटिव साइड का ट्रेड प्लान कब करेंगे, इंटरडे में कर सकते हैं, लेकिन पोजिशनल में करने की कोशिश की तो कभी-कभी एस एल भी हंटिंग होते हैं। ओके, तो डेली टाइम फ्रेम में आते हैं। डेली टाइम फ्रेम में हमें दिखाई दे रहा है यहाँ पर एक रेंज मार्केट ने क्रिएट किया है। ऐसा रेंज वीकली टाइम फ्रेम में होता तो ज़्यादा अच्छा होता, ओके, तो डेली टाइम फ्रेम में यहाँ पर एक रेंज है, मान लो ये रेंज अगर ब्रेकडाउन होता है तो हम डाउन साइड की तरफ ट्रेंड प्लान करेंगे, ये अपसाइड का ब्रेक होता है तो अपसाइड की तरफ प्लान करेंगे। इस दोनों के बीच में रहेगा तो साइडवे के लिए प्लान कर सकते हैं। ओके, अब आते हैं इंटरडे के टाइम फ्रेम में, लेकिन ये ध्यान में दो कि यहाँ पर मार्केट ने एक ब्रेकआउट, ब्रेकआउट दिया था, ये जो डाउन आ रहा है ये पुल बैक हो सकता है, यहाँ पर होल्ड करके बाद उसके साथ हमें अपसाइड और डाउन साइड का प्लान कर देंगे। ओके, तो अक्टूबर महीने में क्या होता है, तो अक्टूबर महीने में क्वार्टरली रिजल्ट है। Okay, H D F C bank का भी रिजल्ट है, H D F C bank का रिजल्ट आई थिंक 19 को है। ओके, 19 आई थिंक सैटरडे को आ रहा है। तो ज़्यादातर हॉलीडेज़ पर ही H D F C bank result पेश करती है। तो H D F C bank के रिजल्ट के पहले थोड़ा सा मार्केट हॉल्ट जा सकता है, मतलब कि H D F C bank. Okay, तो ये H D F C bank के लिए था, उसका इम्पैक्ट किधर किधर होता है आपको मालूम होगा, नहीं होगा तो हम्म, सीख लो। ओके, तो यहाँ पर आते हैं हम, अगर हमने 50 मिनट टाइम फ्रेम को एनालिसिस किया तो यहाँ पर मार्केट बहुत ही ज़्यादा क्या हुआ है, साइडवे गया है। ओके, तो साइडवे गया है तो इसके फेवर में हम ट्रेड प्लान करेंगे। मान लो ये नीचे की ओर बहुत ही ज़्यादा आया है, अगर मान लो गैप डाउन ओपन होता है तो चांसेज वेरी हाई कि अपसाइड जाएगा। क्यों जाएगा? बिकॉज ऑलरेडी उन लोगों को प्रॉफिट होगा। अगर गैप डाउन होगा तो जिन्होंने यहाँ पर शॉर्ट किया है, जिन्होंने यहाँ पर शॉर्ट किया है, जिन्होंने यहाँ पर शॉर्ट किया है, उनको बैठे बैठे प्रॉफिट हो सकता है। तो वो क्या करेंगे, प्रॉफिट को बुक करेंगे। तो हम क्या कर सकेंगे, क्या कर सकते हैं, उनके साथ हम ट्रेड कर सकते हैं। कब के ट्रेड कर सकते हैं, ये लेवल वेरी इंपॉर्टेंट है। कौन सा, तो fifty, fifty three thousand five hundred से लेके <clears throat> fifty three thousand two hundred. Okay, <clears throat> तो फिफ्टी थ्री फाइव हंड्रेड से लेके फिफ्टी थ्री टू हंड्रेड ये जो लेवल है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर मार्केट यहाँ पर पॉजिटिव प्राइस एक्शन बनाने की कोशिश करेगा तो हम अपसाइड के लिए प्लान कर सकते हैं। उसके बाद जो लेवल आ रहा है वो ये लेवल आ रहा है, एक्चुअली सॉरी वन सेकंड, ये जो लेवल आ रहा है मतलब कि यहाँ पर ओके ये वाला जो जोन आ रहा है ये भी बहुत ही अच्छा स्ट्रॉन्ग है। अगर मान लो यहाँ पर मार्केट आता है 53,180 से लेके 53,000 जो कि साइकोलॉजिकल नंबर है अपने आप में, तो दो चीज़ में हम प्लान करेंगे। एक तो ये वाला स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग एरिया है, ओके, यहाँ पर मार्केट आता है पॉजिटिव प्राइस एक्शन दिखाता है तो हम अपसाइड के लिए प्लान करेंगे। सेकेंड ये आप अपने हमने हम अभी बताया था ये लेवल यहाँ पर भी आ, कर सकता है मार्केट। ओके, अगर गैप डाउन होगा तो इधर से एक reversal pull back scalping plan कर सकते हैं। ओके, अगर मार्केट मान लो फ्लैट ओपन होता है, ऊपर जाने की कोशिश करता है, तो ये वाला जो जोन है 54,200 से 200 के 19-20, ओके, तो यहाँ पर अगर नेगेटिव प्राइस एक्शन दिखाने की कोशिश करेगा तो हम नेगेटिव साइड का ट्रेड प्लान करेंगे। ओके, लेवल बताता हूँ, wait one second. First level आ रहा है यहाँ पर 54,100 से लेके 54,235, तो ये लेवल बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा। यहाँ पर अगर मार्केट आया नेगेटिव प्राइस एक्शन दिखाई दिया तो हम डाउन साइड के लिए प्लान करेंगे। ओके, तो किधर पॉजिटिव प्राइस एक्शन के लिए अपसाइड का प्लान करेंगे, ये ये लेवल है, यहाँ पर अगर मार्केट आया, ओके, तो इस जोन में अगर मार्केट आता है तो यहाँ पर पॉजिटिव प्राइस एक्शन दिखाता है तो हम अपसाइड के लिए प्लान करेंगे। उसके बाद ये पॉजिटिव लेवल है, यहाँ पर अगर मार्केट आता है पॉजिटिव प्राइस एक्शन दिखाता है तब भी हम अपसाइड के लिए प्लान करेंगे, because up trend का मार्केट है, अप ट्रेंड में जब भी मार्केट डिप मारता है तो उसके साथ बाइंग आती है। ओके, अगर इसमें कोई भी मतलब चेंजेस होगा तो हम हमारे जो TELIGRAM चैनल है वहाँ पर अपडेट डालेंगे। TELIGRAM चैनल का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जाकर आप देख लो। ओके।